तो है वेरिवेंट नमस्कार श्वागत हैं आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल संद्या कंपेटर क्लासे मैं शर्ण गुमार एक बातर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके इस बहतरीन मंस पे देखिएगा मेरे विद्यार तो आपका जो आरिशेर डे एक्जाम हैं 12 जनुरी को होने वाला है और दूसरे जितने वे डिस्टिक हैं उनको हमने बदा दिया हैं कि बाकी वाले के जिनका बाइस को नहीं है उनका 12 फेबरियर को एक्जाम होने वाला है तो मेरे विद्यार तो सभी जितने भी इस्टुएंट देख रहे हैं आप सभी के पास मे जिने बाइस तरीक के लिए तो अभी च्यार दिनी है और उनके लिए भी कोई ज्यादा दूर नहीं है दस बाराइस दिनों का समय उनके पास है तो लग जाएगा इस बार तैयरी के अंदर क्योंकि इस बार एक्जाम होल में कापी जो हैं सांदार परफुमेंस आपकी होने सबसे पहला की शन आप सभी की स्क्रीन पे एक इनन्लेमन मैं से वेदै प्रोजेक्टर कनेक्टिविटी का विकल्प नहीं है तो नहीं है का मतलब मेरे विद्यारतों तो प्रोजेक्टर को आप अपने सिस्टम के साथ कैसे कैसे कनेक्ट कर सकते हैं तो computer only होता है एक होता है ओनली, inverted भी होता है, duplicate भी होता है, यह जो, sorry, है न, यह, एक मिनिट, computer only होता है, duplicate भी होता है, extend भी होता है, यह inverted है, यह वाला नहीं होता है, यहां से आप clear रखना, एक projector only होता है, projector only, उसके बार में भी पता रखना, देखो, computer only का मतलब, केवल और केवल आपको किसमें गा, computer के screen दिखेगी, duplicate का मतलब, जैसा computer के screen दिखा रही है, वैसा का वैसा, projector के screen भी दिखाएगी, extend का मतलब यह है, कि computer के screen कुछ और दिखाएगी, और आपका projector कुछ और दिखाएगा, और projector only का मतलब होता है, कि केवल और केवल कौन दिखाएगा, projector दिखाएगा, तो यह से बाते आपके clear होनी चीए यहां से correct answer कौन सा inverted हो जाता है आगे बढ़ते हैं कि वीजी कार्ड में कितने पीन होते हैं तो विद्यार तो जल्दी से comment करो कि कितने पीन होते हैं तो इसका जो correct answer है 15 यहां से बिल्कुली correct हो जाता है आगे बढ़ते हैं का विस्तारित रूप क्या है तो विद्यार तो HDMI का विस्तारित रूप होता है आपका high definition multimedia interface option यह आपको जो दिख रहा है यहां से बिल्कुल correct विकल्प हो जाता है आगे बढ़ते हैं next question कि और कि e-mail में BCC विकल्प क्या है email का पूरा नाम आपको क्या है electronic mail होता है क्या होता है electronic mail BCC का मतलब blind carbon copy CC का मतलब carbon copy होता है तो यहां से BCC का पूरा नाम आपको क्या हो जाएगा blind carbon copy option भी correct विकल्प हो जाएगा आगे बढ़ते हैं कि आम तोर पर किसी परकार के निजी email खाते का उपयोग आपके computer पर email को download करने के लिए तो जब भी downloading नाम दे आपको किसके साथ में जाना है P.O.P. 3 के साथ में अगर email downloading का नाम दे तो P.O.P. 3 गर वेपार setting का बोले तो Microsoft accent यह दोनों question exam में पूछे जाते हैं इनमें से एक question आपको exam में देखने को मिलेगा अगर email downloading के लिए बोले तो P.O.P. 3 और अगर वेपार setting में बोले तो Microsoft accent आगे बढ़ता है next question के और कि आमतार पर किस परकार की email खाते का उपको वेपार setting में किया जाता अभी मैंने बता दिया Microsoft accent यहां से correct vehicle हो जाता है आगे बढ़ता है कि computer virus जो पैचान को रोकने के प्रियास में antivirus पर सक्री रूप से हमले करता है तो उसको हम क्या बोलेंगे retro virus बोलेंगे क्या बोलेंगे विद्यार तो retro virus उसको बोला जाता है आगे बढ़ता है कि निमन मैं से कौन सा असली शुरक्षा और privacy risk का उधारन नहीं है तो मेरे विद्यार तो जब भी नहीं बोले तो किसकी साथ में जाना है hackers के साथ में जाना है यानि यह privacy risk का उधारन नहीं है और असली शुरक्षा भी यहां नहीं मिलती है यह तो आपके system को hack करने का काम करते हैं आगे बढ़ते हैं कि पेस्ट special command आपको copy और paste करने की शुविदा है तो यहां से actual formula की बज़ा है जो है एक formula की परिणाम सरुफ values के द्वारा आगे बढ़ता है next question के और कि worksheet में एक इसका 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 इस्तमाल करोगे जो मेरे विद्यारतियो इस्टेंट टूल बार पर जो format printer का बटन उपस्तित होता है उसके दोरा हम क्या कर सकते हैं कि वरक्षेट में एक प्रमेटिंग को पॉपी किया जाता है पिर दूसरे स्थान को प्लाइव किया जाता है आगे बटता है कि कि वरक्षेट ओर जैसे किषन है हो सकता है कि कोई एकाज किषन ऐसा भी हो जो repeated आपके लिए हो रहा है लेकिन वहीं किष्ऑन आपके समक्ष大 जो exam point of vision important होते हैं और भी आने वाली जितने भी classes हैं तो उनमें सारे के सारे equation आपको करवाय जाएंगे और जो sir जो है live classes लेके आते हैं मैं भी लेके आते हैं तो उनकी classes को भी आपको देखना है ताकि वहां से भी आपको बहुत सारी help मिलने वाली हैं आगे बढ़ता है कि MS power point में वर्तमान slide से slide 100 को सुरू करने कि shortcut कुझी क्या होती है जो वैसे तो क्या होती है F5 होती है ना वैसे आपकी normally slide को सुरू करने के लिए F5 होती है लेकिन आपसे क्या बहुत है वर्तमान स्लाइड के जब भी बात आए तो सिप्ट के साथ में F5 आपको करना है उसको रोकने के लिए S-CAP का इस्तमाल किया जाता है ना तो इतने सी बाते clear होनी कि आगे बढ़ता है कि एक नई presentation खाली जगह से बनाई जाती है जो विद्यार्त और नई presentation किसके माद्यम से होगी तो खाली presentation से भी हो सकती है मवजूदा से भी हो सकती है डिजाइन से भी हो सकती है तो अप्रोप्त सभी सरकारी option यहां से बिल्कुल correct हो जाता है आगे बढ़ता है कि presentation में विद्यमान सभी श्लाइडों पर एक जैसा परदिशन चाहने के लिए इनमें से किसका इस्तमाल किया जाता है तो बर्जेंटेशन डिजाइन टेंप्लेट आपका यहां से बिल्कुल correct विकल्फ हो जाता है आगे बढ़ता है कि दस्तावेस में हेडर और फोटर को डालने का मूल उदेश्य क्या है तो वे मूल उदेश्य क्या है दस्तावेस के दिखावट सुदारने के लिए है ना तो यह वाला विकल्फ है आपका बिल्कुल correct हो जाता है आपकी बुक्स में यह दिया हुआ आपको इसी को ही मानना है आगे बढ़ते हैं next question की और कि निमन मैंसे कौन सा एप नागरी को के मुद्दो को हल करने और समाधान करने के लिए इस्तमाल किया जाता है तो वे कितनी बार बता दिया रजस्तान संपर्क होता है आगे बढ़ते हैं next EPDS का पूरा नाम याद रखन wireless fidelity होता है क्या होता है wireless fidelity उसका पूरा नाम होता है Bluetooth एक pen per card का network है जो छोटी दूरियों पे data को जो transfer करने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है इतने सी बाते clear रखनी है आगे बोला है PNR का पूरा नाम क्या है तो PNR 10 अंकों की एक संक्या होती है जो किसी भी online ticket को booking करने के बाद में आपको मिलती है एक reference number के रूप में कि उसका मेरे विद्यार तो पूरा नाम क्या होता है passenger name record option A हो है आपके ऐसे बिल्कुली correct हो जाता है कभी कभार वो आपसे पूचेगा IRCTC का पूरा नाम तो Indian Railway Catering Tourism Corporation इसका पूरा नाम होता है और अगर RSRTC का बोले यह ना RSR RTC का तो रास्तान राचिर वोडवेज परिवन देगा मुसका पूरा नाम होता है आगे पढ़ते हैं और अगर PS के बोले तो पासपोर्ट सेवा के अंदर यह जो भी बात में बोल रहा हूं आपको clear रखनी है आगे पढ़ते हैं कि किस अप्रादी करन द्वारा pen card को जारी क किया गया अब देखो pen card के संदर में pen का पूरा नाम होता है पर्मानेंट अकाउंट नंबर क्या होता है पर्मानेंट अकाउंट नंबर होता है और pen card को जारी किस ने किया NSDL यानि National Security Depository Limited उसका पूरा नाम होता है सदी UIDI क्या है तो इसने विद्यार तो आदार कार्ड को जारी किया है किसको किया है आदार कार्ड को यूनिक आइडेंट्रिप्रिकेशन अथोरेटी ऑप इंडिया इसका पूरा नाम होता है NVSP तो आपका जो मद्दाता पोर्टल है उसको जारी करने का काम किस ने किया है NVSP यानि National Water Service पोर्टल आपका होता है यहां से correct answer आपका कौन सा होगा NHDL pen card बनाने के लिए form कौन सा आपका रखता है गुन पच्छास यह लगता है और RTE फिलिंग के लिए form नबर 16 होता है इतने सी बात आपको पता रखनी है आगे बढ़ता है कि नागरीक online मद्दिम से विश्व इद्याली की सुर्क का बुगतान कैसे कर सकते है तो option D आपका यहां से correct हो जाता है आगे बढ़ता है कि नागरीक online मद्दिम से रोजगार के लिए कैसे पंजी करन कर सकते हैं तो बई दौनों विकल्प सही होगा इमित्र और रोजगार विबा की website आगे बढ़ता है कि निमन मैंसे किस एब के द्वारा नागरीक नागरीक रास्तान संपरकृर सिखायद दर्श कर सकता है तो वह सारे के सारे है ना सारे के सारे correct है आगे बढ़ता है कि FPS का पूरा नाम देखो आपसे पूचेगा FPS का पूरा नाम तो fair price swap होता है क्या होता है fair price swap आपसे बोला कि MSP का पूरा नाम minimum support price आपसे बोला BPL का पूरा नाम तो below poverty line आपसे बोला APL का पूरा नाम above poverty line आपसे बोला EPDES का पूरा नाम तो electronic public distribution system इससे बार examiner नहीं जाएगा आगे बढ़ता है कि EPDES के संदर्ब में MSP का पूरा नाम तो अभी बता दिया minimum support price आगे बढ़ता है next question के और के पूरा नाम कि बिलोव पौवर्टी लाइन क्या होता है below poverty line next question आप सभी की स्क्रीन पे कि जॉब सर्ष वेबसाइड का उतारन कौन सा है तो विद्धार तो आम नोक्री.com आपका यहां से correct हो जाता है नोक्री.com मॉंस्टर है टाइम जॉब डॉट कॉम है जॉब अलर्ट है कि सारे के सारे किसके उतारन जॉब सर्ष वेबसाइड के एग्जांपल होते हैं जबकि Amazon है पेटियम है यह ता आपके एग्जांपल होते है यह पेटियम वैसे आपको mobile वालिट भी होता है आगे बढ़ता है अतीम अत्यपूर्ट किशन के online shopping किस परकार का लेंडन है तो भी टू सी बी का मतलब होता है बिजीनेस क्या होता है बिजीनेस और सी का मतलब होता है कंज्यूमर क्या होता है सी का मतलब कंज्यूमर यानि बिजनेस टू कंज्यूमर परकार की क्या होती है ओनलाइन शपिंग विबसाइड होती है यह सारे कैसा यह वी कॉमर्स के परकार है आपको इतनी सी बाते क्लियर रखनी है आगे बढ़ते हैं कि नेमन मैंसे सर्श इंजन का उधारन तो वह कौन सा Google यहाओ बिंग यह तिनों के तिनों सर्श इंजन होते हैं आगे बढ़ते हैं कि नेमन मैंसे कौन सा एक email client है तो email client आपका कौन सा होता जीमेल आपका बिल्कुली करेक्ट विकल हो जाता है आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्यूशन की और की MOOC यानि मौक का पूरा नाम के है तो मैसिव ओपन ओनलाइन कोर्स या मैसिव ओनलाइन ओपन कोर्स यहां से आपका बिल्कुल करेक्ट विकल और इससे जो जुड़ी हुए संस्ता है यूडिसीटी है कोर्से राय खान एकेदमी है यह सारी के सारे इससे जुड़ी हुए संस्ता है तो उनके बारे में भी आपको पता रखना है ओनलाइन जो एजूकेशन का एक प्लेटफॉर्म है जिसको मौक नाम दिय जा गया है अगला किशन निम्न मैंसे परदानमंदी जंदन योजना से जुड़े लाब तो पही ऑप्शन डी यानि एक लाग का दुरगतना विमा तीस जार जीवन विमा पांस जार के और ट्राप्ट की सुविद आए और यह सुरू कब हुई तो अगस्त 2014 के अंदर स्टा काड नहीं होता अगर यहां पर डेबिट काड भी नाम आता ना तो वो भी नहीं होता याद रखना है अगला किशन की निम्न मैंसे कौन सा प्रिंटर प्रिंट है इसस चिया है कि चोटी-चोटी बुंदों का चिड़का के पेस को जो है पेस पर इमेज का निर्मान करता है तो इंक जेट जब भी इंक नाम दे तो इंक जेट आपको लगा रहा है लेजर किसका उप्यों करता है ब्लेक सुका पाउडर किसका करता है ब्लेक सुका बाउडर सरी प्लॉटर क्या है तो उच्छ गुनवता के ग्राफिक्स या वेक्टर का उत्वादन करता है आगर बढ प्लेंट ऐसे भी होते हैं जिनके पास फोड़ा समय का अबाव होता है और भी आपके चल रहे होंगे तो उनकी आप तैयर ही कर रहे होंगे तो ज्यादा अगर समय नहीं है फिर स्वाट क्लैसे आप जुरूर देगें इनके माद्यम से भी आपको जो हैं कापी चाहरी जानकारी मिलने वाली है और यहीं मेरे विद्जार जो आपके एक्जमवाल में कीशिन देखने को मिलने मृले है तो उमीद हैं आपको उस शेशन पसंद आया होगा अगिर शेशन को लाइक चैयर चैनल को सबस्क्राइब जलो गए अभी के लिए इतना ही मिलेंगे नेक्ट शेशन के साथ में तब तक के लिए जय हिन वंदे मातरम जय बारत